नमस्कार, जय माता दी। मैं हूँ आपकी अपनी लाइफ डिजाइनर जीतू आचार्य। 18 दिसंबर मंडे यानी सोमवार का दिन है और आपके rashifal के साथ हम हाजिर हैं। जिनका आज के दिन बर्थडे है, wish you very very happy birthday. आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं हैं आपके जन्मदिन की। कौन सा उपाय है जो आज के दिन आपने ज़रूर करना है, जल्दी बताएंगे, लेकिन आज है स्कंद षष्ठी व्रत। और आज की जो हम समस्या की भी बात कर रहे हैं वो है कि अगर आपके सिर में हमेशा दर्द रहता है, अब ये दर्द होता क्या हो, दो तीन कारण होते हैं। एक तो आप स्ट्रेस ज़्यादा लेते हैं, सोचते ज़्यादा हैं, काम का प्रेशर ज़्यादा हो जाता है, कई कारण हो सकते हैं ना। बट एनीवे, दर्द रहे तो आप काम नहीं कर पाते ना। तो आपके लिए एक छोटा सा उपाय है, अगर आप इस उपाय को करते हैं तो आपका मन शांत होगा। मन शांत होगा तो आपको हो सकता है ये सर दर्द जो है एंजाइटी के चलते हो रहा है, तो आपको रिलीफ मिल सकता है। बट हाँ, अगर कोई माइग्रेन है या किसी तरीके की कोई और आप बीमारी से पीड़ित हैं तो आप दवाई मत छोड़िएगा, बट सेमीटेनियसली साथ में इस उपाय को भी कर लीजिएगा ताकि आपको अच्छे से रिलीफ मिल सके। बट जिनका बर्थडे है आज, उन्हें क्या करना है, सफ़ेद चंदन और चावल इसका दान करना है, लेकिन ये दान किसी महिला को ही देना है आपने। मिठाई भी ज़रूर बांटिएगा। सर्दियों का मौसम है तो कुछ सहयोग कर सकें तो वुलन यानी गर्म कपड़ों का सहयोग भी कीजिएगा। बड़ों का आशीर्वाद लीजिए, छोटों को प्यार कीजिए और अपने बर्थडे को सुरक्षित बर्थडे और खुशनुमा बर्थडे बनाइए। मेरी ओर से, मेरी टीम की ओर से आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं हैं आपके जन्मदिन की। अब राशियों की बात करते हैं। कौन सी राशियां आज क्या कुछ नया करने वाली हैं या किसकी राशि में कुछ बदलाव की ज़रूरत है। चलिए पहली राशि की बात करते हैं, एरीज की, मेष राशि वालों। कुछ समय अलग और अकेले बिताना चाहिए आज के दिन आपको। किसी के बहकावे में ना आए, ऑफिस में मन लगा करके काम करें। शुभ अंक की बात करें वो रहेगा सात, शुभ रंग रहेगा आपके लिए हरा। हरे रंग का इस्तेमाल आप आज के दिन कर सकते हैं। वृष यानी टॉरस की बात करते हैं, ईर्ष्या के चलते आपका काम बिगड़ सकता है, अपनी सोच में बदलाव लाने का प्रयास करें। दूसरों के धन के ऊपर अपनी नजर ना रखें। शुभ अंक की बात करें वो रहेगा छः, शुभ रंग रहेगा आपके लिए लाल। लाल रंग का इस्तेमाल आप आज के दिन कर सकते हैं। अगली राशि मिथुन यानी जेमिनाई। अपनी भावनाओं के ऊपर, अपने इमोशंस के ऊपर कंट्रोल रखें। नया वाहन खरीदना चाहते हैं तो उसके बारे में आप सोच सकते हैं। फंसा हुआ धन आपका वापस मिलने की संभावनाएं हैं। शुभ अंक की बात करें वो रहेगा तीन, शुभ रंग रहेगा आपके लिए पीला। पीले रंग का इस्तेमाल आप आज के दिन कर सकते हैं। कर्क यानी कैंसेरियन की बात करते हैं, किसी को भी अपने राज आज के दिन ना बताएं। अति विश्वास आपको खतरे में डाल सकता है। दूसरों का काम बिगाड़ने का विचार मन में भी ना लाएं, आपका नुकसान हो जाएगा। शुभ अंक की बात करें वो रहेगा सात, शुभ रंग रहेगा आपके लिए पीला। पीले रंग का इस्तेमाल आप आज के दिन कर सकते हैं। लियो यानी सिंह की बात करते हैं।
परिवार में प्रॉपर्टी यानी संपत्ति को लेकर के विवाद हो सकते हैं। तनाव को बहुत ज़्यादा बढ़ने ना दें, खुद के ऊपर संयम रखने का प्रयास करें। धन से जुड़ी हुई समस्या आपकी समाप्त होगी। शुभ अंक की बात करें वो रहेगा आठ, शुभ रंग रहेगा आपके लिए ब्राउन। ब्राउन रंग का इस्तेमाल आप आज के दिन कर सकते हैं। वर्गो यानी कन्या राशि की बात करते हैं। घर में रेनोवेशन करवाना चाहते हैं तो आज के दिन करा सकते हैं। धन का खर्च बढ़ सकता है। किसी के बहकावे में ना आए और दूसरों की निंदा भी ना करें। शुभ अंक की बात करें वो रहेगा नौ, शुभ रंग रहेगा आपके लिए लाल। लाल रंग का इस्तेमाल आप आज के दिन कर सकते हैं। तुला यानी लिब्रा की बात करते हैं। अपने कार्यों के ऊपर थोड़ा सा ध्यान देने की ज़रूरत है। दूसरों को चोट ना पहुंचाएं। कहीं दूर यात्रा पर जाना चाहते हैं तो जा सकते हैं। शुभ अंक की बात करें वो रहेगा दो, शुभ रंग रहेगा आपके लिए फिरोजी। फिरोजी रंग का इस्तेमाल आप आज के दिन कर सकते हैं। वृश्चिक यानी स्कॉर्पियो की बात करते हैं। धन का लेन देन चाहें तो आज के दिन कर सकते हैं। अपने काम के प्रति पूरी ईमानदारी रखें। अपनी वाणी के ऊपर खास करके कंट्रोल रखें। शुभ अंक की बात करें वो रहेगा एक, शुभ रंग रहेगा आपके लिए मैरून। मैरून रंग का इस्तेमाल आप आज के दिन कर सकते हैं। धनु यानी सेजिटेरियस की बात करते हैं। आपके सहयोगी आप में कमियां ढूंढने की कोशिश कर सकते हैं। अपनी जिम्मेदारियों को नज़रअंदाज ना करें। धन उड़ाए नहीं, धन को संभाल करके रखें। शुभ अंक की बात करें वो रहेगा आठ, शुभ रंग रहेगा आपके लिए गुलाबी। गुलाबी रंग का इस्तेमाल आप आज के दिन कर सकते हैं। मकर यानी कैप्रिकॉन की बात करते हैं। किसी से भी मदद की उम्मीद ना करें। अपनी खुशियों का खास करके और अपनों की खुशियों का खास करके ध्यान रखें। बॉस के क्रोध के शिकार आज के दिन आप हो सकते हैं, तो थोड़ा सा शांत रखिएगा अपने आप को। शुभ अंक की बात करें वो रहेगा एक, शुभ रंग रहेगा आपके लिए सिल्वर। सिल्वर रंग का इस्तेमाल आप आज के दिन कर सकते हैं। कुंभ यानी एक्वेरियस की बात करते हैं। वाहन खरीदने के पूरे योग बने हुए हैं। परिवार से झूठ बोल करके घर से ना भागें, ना जिम्मेदारियों से दूर हो। धन आएगा लेकिन धन का खर्च भी बढ़ सकता है। शुभ अंक की बात करें वो रहेगा पांच, शुभ रंग रहेगा आपके लिए नीला। नीले रंग का इस्तेमाल आप आज के दिन चाहें तो कर सकते हैं। आखिरी राशि है मीन राशि यानी पाइसियन। बुजुर्गों की बातों को नजरअंदाज ना करें। अचानक कोई खुशखबरी भी आपको मिल सकती है, लेकिन व्यापार की ओर खास ध्यान देने की भी जरूरत है। शुभ अंक की बात करें वो रहेगा चार, शुभ रंग रहेगा आपके लिए काला। काले रंग का इस्तेमाल आप आज के दिन कर सकते हैं। अब आती है बात कि आपके सिर में बहुत दर्द रहता है। अब हमने कहा ना कि कई बार आपके वर्क प्रेशर होता है, कई बार आप हद से ज़्यादा सोचते हैं और कई बार आपको एंजाइटी बहुत ज़्यादा होती है।
तो कारण चाहे कुछ भी हो, बट सिर में तो दर्द रह रहा है ना। तो आपने ये उपाय 10 दिन लगातार करना है। 10 दिन लगातार माथे के ऊपर आपने गंगा जल का तिलक लगाना है और थोड़ा सा गंगा जल का छिड़काव अपने ऊपर भी करना है। लेकिन अगर कोई समस्या चल रही है आपकी मेडिकली, तो आप दवाई ज़रूर लेते रहिएगा, उसे आपने डिस्कनेक्ट नहीं करना है, उसे नहीं छोड़ना है। बट सेमीटेनियसली इस उपाय को भी करना है। देखिएगा आपको बहुत जल्दी सहयोग मिल जाएगा, तो आप ठीक भी हो जाएंगे। सो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ज़रूर पहुंचाइएगा। अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कीजिए, वीडियो शेयर कीजिए और मेरी आने वाली हर वीडियो को भी ज़रूर देखिएगा। हर सुबह छः बजे हम rashifal के साथ हाजिर होते हैं। कल सुबह छः बजे फिर से आप ही के rashifal के साथ हाजिर होंगे। तब तक के लिए नमस्कार, जय माता दी।